दोस्तों, Graduation pass scholarship 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इनमें कई तरह के जो समस्या है सामने आ रही है। कई सारे छात्राओं का अक्सर हमने कमेंट देखा है और हमने एक video भी बनाया था जिनमें आपको सभी समस्या के बारे में भी बताया था। इस video में आपके द्वारा पूछे गए उन तमाम सवालों का जवाब देंगे और जितने भी प्रॉब्लम हो रहे हैं उनको क्या निदान है, कैसे उससे आपको बचना है, वो सभी जानकारी को आपको इस video में बताएंगे। अगर आपको भी किसी भी प्रकार की समस्या हो रही है Graduation pass scholarship को अप्लाई करने में, यकीन मानिए ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। Video को आप अंत तक देखिए। अगर video पसंद आता हो तो लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल को ज़रूर Subscribe Kare ताकि आने वाले सारी अपडेट की जो जानकारी है आपको मिल पाएगी। मुख्य रूप से यहाँ पर चार पांच ऐसे समस्या है जो मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ हो सकते हैं। पहला समस्या ये है कि कई सारे स्टूडेंट का लिस्ट में नाम नहीं है। दूसरा समस्या ये है कि यूनिवर्सिटी का ही नाम उनका शो नहीं करता है। तीसरा ये है कि जिनका लिस्ट में नाम है वो अप्लाई करने जाते हैं तो उनका एक समस्या आता है कि not a valid student. ये कुछ मुख्य रूप से समस्या है। कई सारे स्टूडेंट ये भी पूछे कि इसका लास्ट डेट क्या है, उसके बारे में भी बताएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का जानना था कि सर यहाँ पर जो निवास प्रमाण पत्र हम, हमारा देना हो, कब का देना है, उसकी भी जानकारी देंगे। कुछ ऐसा समस्या है जिनको हमने इसमें मेंशन नहीं किया है, लेकिन उन तमाम सवालों का जवाब आपको इस video में मिलेगा। चलते हैं अब अपने, अ, स्क्रीन पर और सभी जानकारी को बताते हैं। पूरी जानकारी online update S T M dot in के Website पर भी उपलब्ध करा दी गई, जिस पर आप आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा kanya utthan yojana Graduation अप्लाई 2023, आप जिस पर क्लिक करेंगे और इनके जो Website है आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई वाला video भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, आप उसको देख लीजिएगा। पहला जो डाउट आपका क्लियर करते हैं कि इसमें कई सारे स्टूडेंट का कमेंट था, तो इनके Website पे आप आ जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहला चीज़ आप समझिए, कई सारे स्टूडेंट का ये कमेंट था कि मेरा यूनिवर्सिटी का नाम नहीं शो करता है। रीज़न क्या है, यहाँ पर इम्पोर्टेंट नोटिस में देखेंगे, जैसे जो स्टूडेंट वी के एस यू यानी वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा के हैं, या जो इग्नू वाले स्टूडेंट हो सकते हैं, या जो टी एम यू भागलपुर यूनिवर्सिटी है, वैसे जो स्टूडेंट होंगे तो उनका यूनिवर्सिटी का नाम शो नहीं करेगा। रीज़न ये है क्योंकि आपका जो रिजल्ट है अगर पब्लिक नहीं हुआ होगा, कंप्लीट नहीं हुआ होगा, तो उस केस में आपको इस पर जो अप्लाई की प्रोसेस है आप नहीं कर सकते, यूनिवर्सिटी का नाम आपका शो नहीं होगा। ये आपने समझा। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि जब हम इस पे जाते हैं अप्लाई करने, तो उसके लिए हमने आपको बताया था कि अप्लाई करने से पहले आपको इनका जो एलिजिबल लिस्ट आया हुआ है उसमें नाम देखना है। जैसे एक ऑप्शन मिलता है लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट, आप जिस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले यूनिवर्सिटी का नाम पूछा जाता है। तो यूनिवर्सिटी का लगभग नाम है ही, जो ये चार पाँच तीन चार ऐसे यूनिवर्सिटी है जिनका नाम नहीं है, उन यूनिवर्सिटी से अगर आप आते हैं तो अभी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या समस्या हो रहा है हम आपको बताते हैं। जैसे कोई एक कॉलेज या यहाँ से जो भी कॉलेज आपका टाइप होगा जिस प्रकार के उसको चुनेंगे। और साथ ही आप देखेंगे कई सारे यहाँ पर एकेडमिक ईयर आपको दिए गए हैं। कई सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि हमने इससे पहले जैसे कितना ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका 17 से 20 सेशन है या जिनका 16 से 19 है, उनका भी यहाँ पर नाम आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन जब आप उस पर क्लिक करेंगे, जैसे अगर मान लीजिए हम 17 से 20 को क्लिक किया और यहाँ पर हम सर्च करते हैं तो देखेंगे यहाँ पर नो रिकॉर्ड फाउंड बताएगा। यानी कहने का मतलब है यहाँ पर अगर एकेडमिक ईयर दिया हुआ है उससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो 18 से 21 सेशन का यहाँ पर आप लिस्ट खोलेंगे तो ये खुलेगा। और ये भी ध्यान रखिए, ऐसा भी ये नहीं है कि सिर्फ 17 से 21, 18 से 21 वाला ही होगा। जिनका रिजल्ट यहाँ पर इनके Website पे ही आएंगे तो क्लियर मेंशन किए हुआ है कि अप्लाई वही कर सकते हैं जिनका रिजल्ट 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31/10/2022 के बीच में आया होगा। वैसे तमाम छात्राएं आवेदन कर सकते हैं। इससे पहले अगर आपका रिजल्ट आया होगा, अगर मान लीजिए आपका रिजल्ट 31 मार्च 2021 को आया होगा तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। चाहे आपका जो सेशन कुछ भी हो, यहाँ पर आपका लिस्ट में नाम नहीं आएगा, क्योंकि ये जो लिस्ट में नाम इन्होंने दिया है ये इसी बेस पे आपको दिया है कि ये जो स्टूडेंट है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हो सकता है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका लिस्ट में नाम नहीं होगा, तो रीज़न यही है कि आपका रिजल्ट इससे पहले आया होगा या 31/10/2022 के बाद आया होगा, तो फिर इस लिस्ट में आपको नाम नहीं जोड़ा गया होगा। अगर 31/10/2022 के बाद आपका रिजल्ट आया तो अब आपको वेट करना होगा, कब, जब इनका जो पोर्टल अपडेट होगा या नहीं तो जब अगले सेशन के लिए जब अप्लाई की प्रोसेस स्टार्ट होगी तो फिर आपको मौका मिलेगा। जैसे एक ग्यारह दो हज़ार बाईस वाले जो भी छात्राएं होंगे जिनका रिजल्ट आया है उनको यहाँ पर मौका मिल सकता है। ये आपने समझा। कई सारे स्टूडेंट का यहाँ पर समस्या ये था कि उनका तो लिस्ट में भी नाम है और उनका यहाँ पर बताता है कि not a valid student, ऐसा क्यों बता रहा है तो समझिए। देखिए यहाँ पर जो इनके पोर्टल बनाए गए हैं और इसमें जो लिस्ट जोड़े गए हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर लिस्ट में अगर थोड़ा सा भी विभाग द्वारा कोई भी डाटा अगर मिसमैच अपलोड किया जाएगा तो आपका डाटा फैच नहीं करेगा, क्योंकि आपने देखा होगा इसमें सिर्फ और सिर्फ आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर और आपके फादर का नाम पूछा जाता है। उसके बाद जैसे ही प्रोसीड करते हैं आपका नाम ऑटोमेटिक फैच कर लेता है। तो आपके डाटा में कहीं भी थोड़ा सा भी मिसमैच होगा तो उस केस में आपका not a valid student आएगा। तो उस केस में आपको करना क्या है इनके लिए समझिए, यहाँ पर जब आप आएंगे तो इसी Website पे हमने एक नोटिफिकेशन का पेज आपको दिया है। इस नोटिफिकेशन को आप जब डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे एक आपको नंबर और एक ईमेल आईडी दिया गया है। जैसा अगर मान लीजिए इससे जुड़ी किसी भी प्रकार की यहाँ पर बताया गया कि तकनीकी सहायता के लिए मोबाइल नंबर दो नंबर दिए गए हैं, इन दोनों में से किसी भी नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं। ये जो समस्या आपकी है ये तकनीकी समस्या है, ये आपकी कोई समस्या नहीं है। अगर आपका लिस्ट में नाम है, आपको बताता कि नॉट ए वैलिड स्टूडेंट, तो उस केस में आपको 10 से 15 दिनों का वेट कर लेना है। 10 से 15 दिनों में आपकी जो समस्या है सॉर्ट आउट हो जाएगी। या नहीं तो आप क्या करें, एक बार इनको कॉल करें, कॉल नहीं लगता तो व्हाट्सअप करें, व्हाट्सअप नहीं हो पाता है तो आप डायरेक्ट इनका मेल जो दिया गया है उस मेल में आप अपना नाम, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना रोल नंबर ये और अपने पिताजी का नाम, ये सबको आप मेंशन करें और बताएं कि मेरा लिस्ट में नाम होने के बावजूद भी हम अप्लाई नहीं कर रहे हैं, हमारे पास नॉट ए वैलिड स्टूडेंट का मैसेज आ रहा है, तो हम क्या करें। तो आपके द्वारा, उनके द्वारा जो भी समस्या का आपका समाधान है उनके पोर्टल पे इनको अपडेट कर देगी और फिर आप इसके लिए बड़े ही आराम से अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास सिर्फ और सिर्फ यही निदान है। कई सारे स्टूडेंट का ये भी कहना था कि मेरा लिस्ट में नाम ही शो नहीं करता है तो क्या करें। देखिए, अगर आपका लिस्ट में नाम शो नहीं कर रहा तो रीज़न होगा कि आप एक बार अपने जो भी नज़दीकी कॉलेज है कॉलेज से आप मिलिए और कॉलेज आपको फॉरवर्डिंग कराएगी यूनिवर्सिटी को, और यूनिवर्सिटी जो आपकी डाटा अगर हो सके अपलोड नहीं की होगी तो डाटा आपको अपलोड करेगी, फिर आपका जो नाम है इस पोर्टल पे ऐड कर दिया जाएगा। कई सारे स्टूडेंट के मन में ये भी डाउट है कि Graduation pass scholarship के लिए अंतिम तिथि क्या है, कब तक हम अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, अभी फ़िलहाल अप्लाई की प्रोसेस स्टार्ट हुई है, कम से कम इसका जो अप्लाई प्रोसेस होगा ये छः महीना से अधिक चलेगा, तो अभी घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, अभी आप वेट कर सकते हैं। कई सारे स्टूडेंट का ये भी कहना था कि हमारा जो आवासीय प्रमाण पत्र है, निवास प्रमाण पत्र है, वो कब का देना है। तो यहाँ पर देखिए, हमारे पास एक निवास प्रमाण पत्र है, उसके नीचे आप देखेंगे तो क्लियर मेंशन किया होगा वैधता कोई सीमा नहीं है। यानी ये जो निवास प्रमाण पत्र है अगर आपके पास पुराना भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लगा सकते हैं। कोशिश करें, ये अगर 22 से ज़्यादा पुराना है तो फिर आप उसको मत लगाएं, नया आप अवश्य बना लें। अगर 22 का है बना हुआ तो बिल्कुल आप इसको लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका निवास प्रमाण पत्र वैलिड माना जाता है, निवास इतना जल्दी चेंज नहीं होता। लेकिन वही बात करें, आपका जो आय प्रमाण पत्र है, आय प्रमाण पत्र की जो वैधता है एक सालों का ही होता है, एक साल से ज़्यादा पुराना वो नहीं होता है। अगर आपका निवास प्रमाण पत्र है वो अगर एक साल हो चुका है, उससे अगर कुछ ज़्यादा भी हो चुका है, अगर नहीं बना है तो आप कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप लगा सकते हैं। लेकिन एक साल से कई मानिए दो साल हो चुका है, अढ़ाई साल हो चुका है, तो उस केस में आप नया बनाकर ही इसको अपलोड करें और डिजिटल वाला ही अपलोड करें। डिजिटल में ये होता है कि सारा डिटेल फैच करने में आसानी होती है और सारा डिटेल आपका जल्दी डिडैक्ट कर लिया जाता है, आपका जो पैसा है वो जल्दी से जल्दी आपको भेज दिया जाता है। तो मैंने लगभग सभी जानकारी को आपके बीच रखा। तो यहाँ पर जितने भी अगर आपके मन में डाउट है, जैसे अगर नाम नहीं है तो नाम नहीं है तो कुछ दिन वेट करिए, लिस्ट में आपका नाम जोड़ दिया जाएगा।
फिर नहीं होता तो कॉलेज यूनिवर्सिटी के माध्यम से आप नाम जुड़वा सकते हैं। जिनका यूनिवर्सिटी का नाम नहीं है तो अभी आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ यूनिवर्सिटी का नाम इसमें नहीं जोड़ा गया रिजल्ट नहीं आने के कारण। हो सके रिजल्ट आएगा तो उसे फिर से जोड़ दिया जाए तो फिर आप अप्लाई कर पाएंगे, पोर्टल अपडेट होगी। जिन स्टूडेंट का not a valid student आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका जो डाटा में कहीं ना कहीं मिसमैच हुई है, जिस कारण से आपका नाम फैच नहीं कर रही है, तो उस केस में आपको विभाग को हमने नंबर और जो ईमेल है वो आपको बताया, उस पर आप कांटेक्ट करिए। दूसरा कोई आपके पास समाधान भी नहीं है, लास्ट डेट इसका भी कोई नहीं है, ये चलेगा। जिनके पास डॉक्यूमेंट हमने बताया, निवास प्रमाण पत्र किस प्रकार आप लगा सकते हैं, वो सभी जानकारी को बताया। तो video काफ़ी हेल्पफुल साबित रहा होगा। अगर इसके अलावे भी कोई समस्या आपको आ रही है तो आप कमेंट करके अवश्य पूछें, मैं कोशिश करता हूं कि आपके समस्या का सारा समाधान उपलब्ध कराने का। फिर भी अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप लोग अवश्य जुड़े, जहां पर आने वाले सारी अपडेट आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से उपलब्ध कराते हैं। तो यहाँ पर लिंक आपको मिलता है, जिस पर क्लिक करिए और जाकर जुड़ जाइए ताकि सभी अपडेट आपको मिल पाए। धन्यवाद।